हालो विरुफल पीपल नमस्ते कैसे हैं आप सब टैटल फट्रबल वन पे आप सब का बहुत बहुत स्रागत है गाइस आज करेंट फिलिंग्स पर रेडिंग लेकर आई हूँ यानि कि आपके पोर्शन की वर्दमान भावन आए कैसी चल रही है इस वक्त जब आप देख रहे हो यह रीडिंग ठीक है और आज कल थोड़े दिन हो गए है मैं वीडियो कंटीनियूस नहीं लेकर आप आ रही हो गैस थोड़ी सी प्रॉलम है तो कुछ दिनों के बाद मैं कंटीनियूस लेकर भी आऊंगी तो आप लोग ज़रा सा भी परेशान मत होई ठीक है तो गैस अमान भाउनाओं के साथ साथ उनका आने वाला जो फ्यूचर है भविश्या है उसमें आपके पोर्सन आपके और इनके रिलेशन्शिप को लेकर क्या करेंगे कैसा रहेगा आप तुनों का रिलेशन्शिप आने वाले दिन में ठीक है इन तमाम बातों पर आज की ठीक है आपको पाईल आपने पोर्सन के लिए सलेट करनी है पाईल नमबर उन में अल्फेबेट्स है एडी जे एनक्यू टी ड़ू इफ आई ऑ और आपके अल्पिन और आजडी जे जे एनक्यू टी ड़ूचे यू एफ यह यह है पाइल नमबर टू तो पॉजिटिव एनरजी में रहिए गाइस और अपने रिलेशनिशिप के बारे में सोचिए पॉजिटिव वाइबस अपने पोर्शन की तरफ भेज़िए उनको अपने तरफ एट्राक्ट कीजिए मैनिफेस्ट कीजिए मेडिटेशन कीजिए यान नमारा पाइल नमबर वन अडग, JNQ, TW, C, FI, LR, X, पाइल नमबर वन ठीक है हुआ हमधिए हुआ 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 प्रोड़ कि दो पिताद कोवा है अज़ कुछके जा है पर स्भूपदिट दो चाल भर्पट से जा है प्रेंश पिताद कि अज़ किपताव प्रेंश पिताव कलो एड दो प्रेंश 5 of cups की पहली energy निकल कर आई है वो भी current feelings में उनकी वर्तमान धाउनाओं में दो कार्ट साथ उलत गए है गाई स्पेज अफ कर्प्स और स्टार एंपरोर देथ इड़ दूओ झा। 2 of swords 9 of cups 7 of cups wheel of fortune और bottom of the deck में निकल कर आया है हमारा six of pentacles ठीक है तो guys ये रहे कुछ cards जो मैंने निकाले है टार्ट से चलिए sign और element पर आते हैं आज की इस reading में तीन बड़े cards major arcana से निकल कर आया है Scorpio के energy strong है Aries भी यहाँ पर strong है उसके बाद Aquarius के energy strong है उसके बाद water sign सबसे ज़्यादा है Cancer Scorpio, Pisces, Kirk, Rishikor, Meen, Rasi उसके बाद यहाँ पर मुझे earth sign नज़र आई है Taurus, Virgo, Capricorn, Rishakran, Makarasi कुछ लोगों के लिए air sign भी है Gemini, Libra, Aquarius, Metantula और Kum, Rasi तो यही sign और element निकल कर यहाँ पर आये है और तीन बड़े cards मेजर अरकाना से निकल कर आये है तो reading को देखे last तक guys क्योंकि messages फिर्ण की तरफ से निकालेंगे हम बहुत सारा और यह reading जो है general reading है आप सब जानते हो personal या paid reading नहीं होती तो accurate सभी के लिए हो यह जरूरी नहीं है सभी के साथ match हो यह जरूरी नहीं सभी को blessings मिले यह भी जरूरी नहीं जिनका divine timing आता है उनको ही यह सारी चीज़ें मिलती है और gender specified reading नहीं होती है male female सभी gender के लिए यह होते है तो चलिए आपको बताती है कि आपके portion की current energy जैने कि उनकी वर्तमान धावनाओं में क्या कुछ fair बदल हुआ है क्या चीज़ें चल रही है तो सबसे पहले जो मायूसी का card निकल कराया है five of cups का card पहला जो हमारा card निकल कराया था यह इस card को देकर आप समझ जाओगे कि आपके portion अकेले नहीं है जी हाँ यह आपके portion जो है भले ही आपको यहाँ पर अकेले खड़े हुए मायूस तन्हा नजर आते हैं पर यह अकेले बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि यह किसी की यादों में है समझ रहे हो यह अकेला पर इनको किसी की याद दिलाता है यह जो खामोसी है इस खामोसी में बहुत बड़ा दर्द छुपा हुआ मुझे नजर आता है आपके portion की current energy is बहुत sad है pile number one ठीक है नजर आता है किसी को खो देने का किसी से दूर हो जाने का हैना पर जहां कर भी उसको अपने गले नहीं लगा नहीं पाने की जो एक मजबूरी होती है उस मजबूरी का नाम होता है five of cups की energy और जब ये card reading में निकल कर आ जाए तो आपको समझना है कि बले ही ये इनसान खामोस है बले ही इनसान चुप है पर ये आपको पाने के लिए बहुत तड़प रहा है आपके प्यार के लिए तड़प रहा है बले ही वो आपको नहीं दि secret feelings में याने कि इनकी अंदर की जो भावना है उसमें आप देखो कि आपको बहुत सारी खामोसी नज़र आएगी किसी का इंतजार नज़र आएगा और किसी के प्यार को बहुत ज़रा मिस करना नज़र आएगा तो ये आपके प्यार के लिए तडप रहे है pile number one ठीक है तो आ आप जानते हो ये energy कैसी होती है ये एक ऐसा मुखोटा लगाया हुआ इंसान होता है जो बाहरी तोर पर ना मुस्कुराता रहता है ऐसा दिखाता है कि इनकी जिंदगी में सब कुछ सान्थ है इनकी जिंदगी में सब कुछ अच्छा हो रहा है पर ये स्रिफ इनका कौर चसलिए बालन तोर diff पpra ज़ी हकश सब करा दिखा परति में सब करतें पर शब्स हें dann जिसे ऐसा हो सकता है कि यूनों ये action नहीं ले पाए या आपको अपनी जिन्दगी में सामिल नहीं कर पाई strong नहीं बन पाए आपके portion जब relationship के बारी आई है तो बहुत सारे obstacles बहुत सारे बिवारे आपके relationship में है क्योंकि 8 of source का card यहाँ पर आया है और जब भी action number का card reading में आता है तो आपको समझना है कि relationship इतनी आसान नहीं है जितना आपको लगता है आपको लगता है कि बस आकर एक बार propose ही तो करना है बस एक बार unblock ही तो करना है आकर आपको अपनी feelings ही तो बतानी है इसमें कौन सी बड़ी बात है पर जो सामने वाला इंसा इसमें होता है उसको ऐसा नहीं लगता उसको लगता है कि आप दोनों के बीच में जो relationship है वो relationship इतनी easy नहीं है जितना आपको नजर आता है तो यहाँ पर आया है याणि कि आपके पोर्सन के अरजिस मुझे नजर आता है कि इंसान बंधनों में बंधे हुए है समझ रहे, प्यार की होते हुए भी आपको मिस कर रहे हैं, आपके लिए तडप रहे हैं, पर इस इंसान को लगता है कि अभी instant आपके पास आजाना इस इंसान के लिए इतना आसान नहीं है क्योंकि इनको या तो trapped कर दिया गया है, trapped समझते होना, बंधनों में बान देना, वादे देना, कसमे देना, आपसे दूर रहने की हिदायते देना, तो ऐसे चीज़े इनसान को कमजोर कर देती है, तो हो सकता है कि कुछ ऐसे ही problems आपके person की जिन्दगी में चल रही है, यह इनस दो नाव पर सवार है आपके person, किसी चीज़ में, ऐसी चीज़ में भी फसे हुए है, जहां से निकलना इनको मुम्किन नहीं लग रहा, एक तरफ इनका प्यार है, दूसरी तरफ जो है, इनकी कोई ना कोई मजबूरी है, financial problems हो सकती है, family का issue हो सकता है, कोई ना कोई issue इनका दूसरा life में चल रहा है, जिसके वज़े से इस इनसान के energy बिल्कुल stuck हो गई है, रुक गई है, देखे, यहां पर भी आपको रुकी हुई जिंदगी नजर आएगी, यहां पर भी आपको एक confused इनसान नजर आएगा, जो decide नहीं कर पा रहा कि प्यार को चुनू, या जो मेर गुमाना नहीं चाहते हैं, समझ रहे हैं आप लोगे, दोनों ही चीज़ों को अपने साथ रखना चाहते हो सकता है, इनके लिए यह दोनों ही चीज़े, यानि कि आप इनका प्यार और दूसरा जो दूसरी तलवार है यहां पर वो इनकी कोई दूसरी situation हो सकती है, या दूस की current energies नजर आ रही है, और यह बहुत दर्दनाक होता है, जब दो चीज़ों में एक को चुनने का समय आता है, तो यह सबसे बड़ी कठिन परिस्तिती होती है, लोगों के लिए, क्योंकि एक तरफ इनका प्यार है, तो दूसरी तरफ भी कोई बहुत valuable चीज है इनके लिए, तो अब आप यह सोचें कि आप दोने के relationship में वो दूसरी दूसरा angle या दूसरी चीज़ कौन सी है, जिसके वज़े से आपके portion इतना ज़्यादा आपने आपको बंधा हुआ मैसूस कर रहे है, और खुद अकेले ही तडप रहे हैं आपके लिए, ठीके तो गईस देखे, options भ या फिर family pressure के लिए छोड़ा, तो caste issues, धर्म का मामला, कोई ना कोई ऐसा problem तो है, यानि कि आपके portion के पास रास्ते बहुत सारे हैं, जाने के लिए पर यह इंसान confusion में वहाँ पर भी है, यह इंसान जट से यह इस तरीके से फटा फट डिशन लेकर किसी भी रास्टे को चुन प्रहे हैं, आपके प्यार की कमी को महसूस कर रहे हैं, यह इंसान बहुत जारा manifestor भी है, यह इंसान manifestation कर रहा है, पाई लंबर वान, यानि कि अपने problem से निकलने के लिए देखे, स्टार के कार्ड के बिलकुल नीचे 8 of source का कार्ड आपको नजर आता होगा, यानि कि यहाँ पर जो दुआये चल रही है, यह दुआये इस इनसान की सिर्फ और श्री इनकी मजबूरी को दिखाता है, यह इनसान हद से जादा फसा हुआ है, पाई नमबर वान, हद से जादा मजबूर है यह इनसान, यह उपर वाले से अपने मन की बाते शेयर करता है, यह उपर वाले वो अपनी problem से निकलने के लिए ताकि उनको हिम्मत आए उनको strength आए और ये इन सारी समस्याव से निजात पाकर जल से जल solution निकाल कर ये आपकी तरफ आ सके क्योंकि आपकी बीना इस इनसान को अपनी जिन्दगी अधूर ही लग रही है तो ये बहुत ज़्यादा manifest भी कर रहे ये इनसान manifestor है ये नास्तिक नहीं हो सकता ये इनसान ठीक है ये उपर वाले पर डेफिनेटली भरोसा करता है ये उपर वाले पर इतना ज़्यादा इनका भी भरोसा बढ़ गया है कि इनको जो इनका खोया वह प्यार है वो प्यार इनको जो है मनत में चाहिए ठीक है manifestation ये उपर वाले की एक मनत हो चाहत हो जिसे ये पाना चाहते है पर अभी अपने आपको बहुत ज़्यादा मजबूर स्टक एनरजी में नज़र आ रहे है ठीक है ऐसा पाते है अपने आपको तो गाईस देखें यहाँ पर डेफ का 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 भी काड आया है तो देखें मैं ये बात तो आज की रिडिंग में आपसे कह दू, confirm होकर कह दू, guys कि आप दोनों का यहाँ पर बहुत बड़ा cycle end हो रहा है ठीक है आप में से कई लोग का relationship तो यहाँ पर totally end ही हुआ है यानि कि खतम, death का काड हमेशा किसी चीज़ के खतम हो जाने का हमेशा के लिए खतम हो जाना, death य तुम अपने problem से नहीं निकल सकते, मैं अपने problem से नहीं निकल सकता, तुमारे और मेरे पीच में हर चीज़ का अंतर है, differences है, उस differences को हम नहीं मिटा सकते, मुझ में वो काबिल्यत नहीं है, मुझ में वो हिम्मत नहीं है कि तुमारा साब दे सकू, problems दिखाए होंगे, आपको बहुत सारी बाते बताई होगे आपको और इस तरीके से relationship को end किया गया है ठीक है तो यहाँ पर यह नजर आता है guys कि relationship तो end हो गई फिर भी यह इंसान आपके लिए बेचेन है फिर भी यह इंसान आपको पाना चाहता है फिर भी यह इंसान आपके पास वापस आना चाहता है त तो आपको समझना है कि साइंकल आप दोनों के बीच में चल रहा था, आप दोनों के बीच में पॉजिटिव चीज़े अच्छी चीज़े अब सुरू होनी है, जो भी दर्थ का सफर था, जो भी जुदाही का स्टेज था, जो भी प्रॉलम्स आप दोनों के बीच में रही है, उन सारी चीजों का अंत होना है इसी वज़े से नई शुरुवात होगी गाईज और जो भी चीज खतम होती है उसका फिर से रीबॉर्थ होता है आप जानते हो इस बात को तो दोनों ही कार्ज में बता दिया है कि साइकल आप दोनों के बीच में चल रहा है चक्र के चक्र भ्य में फस गया है इसी वज़े से बहुत सारे प्रॉलम्स बहुत सारे तकलीफे हडल्स लोगों का आप दोनों के रिलेशनचिप में इंटरफियर करना आप दोनों का जुदा होना यह सारी चीजसे एक साइकल का ही हिस्सा था जिससे आप दोनों आप निकल रहे हो यानि कि divine timing pile number one आपका आपके portion के साथ मिलने का आच चुका है और इस relationship का rebirth हो रहा है समझ गए तो ये है सबसे खोपसरत energy सबसे खोपसरत बात और ये बात आपको बताती है ये बात आप confirm हो जाओ कि आपका relationship तूटा भले ही है पर वापस जुड़ने के लिए टूटा है वापस बनने के लिए टूटा है आप दोनों का rebirth होना है इस रिस्ते का पुनर जनम होना है और इस cycle के बीच में आप लोग फस गए थे और इस cycle से निकलने का वक्त आप दोनों का आ गया है ठीक है तो बहुत beautiful transformation आप दोनों के relationship में बदलाव होने वाला है बहुत जल्दी देखे गाइस मैं दावे के साथ ये बात कह दूँ कि आप दोनों के relationship में बराबरी का relationship तो हुआ ही नहीं यहाँ पर bottom of the deck में six of pentacles का card आया है कि relationship बराबर वाली बिल्कुल भी नहीं थी हो सकता है कि आप दोनों में बहुत सारी चीजों का अंतर है ठीक है हो सकता है कि आपके जो portion है वो एक ऐसी family से belong करते है जहाँ पर यहाँ पर पेसे फाइनेशली यह strong है या फिर आप फाइनेशली बहुत जाला strong हो हो सकता है कि यह different caste से belong करते है different religion से याने कि किसी और धर्म से belong करते है आप दोनों का society बहुत different है आप दोनों का culture different है तो कुछ ना कुछ चीज़े आप दोनों की बिचे बराबर वाली नहीं नजर आती मुझे ठीक है या फिर यह भी हो सकता है कि age difference है आप दुनों के जो age है ना उस age में आप दुनों का difference है ऐसा भी हो सकता है तो कुछ न कुछ ऊच नीच आप दुनों के relationship में रही है हमेशा और बराबरी वाला relationship कभी भी आप दुनों का नहीं बन पाया पर bottom of the deck में अभी ये energy नजर आती है कि ये इंसान जो है अब इन ऊच नी seven take जैसा रिस्ता आपको देना चाहते है यानिकि जो चीजर ये पहले नहीं कर पाई ये पीछे हट गयते थैंmost ने अपनी कदम पीछे हट लिय ऐसा लगता है तो अब आपको सोचना है कि यहां पर energy is बिलकूल इलड चुकी है ती कि अब इस इंसान के मन में वो सारी भावनाएं है कि relationship को सिर्फ इतरफा handle नहीं किया जा सकता relationship में strong होना जरूरी है relationship अगर चाहिए अगर इस प्यार को मैं पाना चाहता हूँ या चाहती हूँ तो मुझे भी बराबरी का effort लगाना है मुझे भी वो सारी चीज़े कुर्बान करनी है जो मे करें घयां कि अपने हरे फालियो हूँ विहाँ आपके होगा पार चाहँ गते हैं मेरे उसे सब्सक्राइब और अच्छा को सारा अगत्ढ़क आपबो है यह अ कि शातन यह व्यूल्य भाट की कना नहीं कि मेरे बा डिल्सकूं सब्सक्राइब मेरे लाइफ में इस टीज की भी प्राइरिटी है तुम भी हो पर मुझे बागी और भी चीजे चाहिए उनके बारे में भी मुझे सोचना है मेरे कंदो उपर जिमेवारिया है तो हमेशा इस तरीके के अनर्जी में रहे हैं आपके पूर्शन खुलकर कभी ये वो चीजे आपको नहीं दे पाए जो आपने आखे बंद करके इनको दे दी है तो गैस देखें अब यहाँ पर सारी अनर्जी चेंज हो रही है ठीक है और य improvement, यह changes यह ब подलाव ऐसे ही नहीं हो रहा है यह changes यह बदलाव इन दो कार्ण के वज़े से यानि कि आप दुनों का चक्र बदल रहा है बदल रहे है इसके वज़े से इस इस इंसान में भी प्रिवर्तन नजर आया है इस इनसान के भावनावन में भी नजर आया है तो current अनर् तो मैं आपसे कहूं तो ये इंसान बर्दास्ट नहीं कर पा रहे आपके साथ जो जुदाई है ना इस जुदाई को आपके पोर्षन बर्दास्ट नहीं कर पा रहे तो यही सारी चीज़े आपके पोर्षन को वापस आपकी तरफ लेकर आना चाहती है और बहुत ब्यूटिफ सिर्फ और श्रिफ प्यार का ही ओफर क्योंकि इनको सिर्फ प्यार का ही जो है जरुरत है आपसे यहां पर कोई दोस्ती जैसी भावनाएं नहीं है कोई टाइम पास करने वाली भावनाएं नहीं है कोई खिलवार करने वाली भावनाएं नहीं है कि आपको जो है टीश्यू पे कोई भी आपको जो है चंद पलों के लिए आएंगे आपको इन आउट करेंगे या आपको जूटी मूठी कमिटमेंट आपको देंगे ऐसी एनर्जिस नहीं है यह स्टेश फोश्व आपको प्यार ओफर करना चाहते हैं आपकी तरफ प्यार लेकर कदम बढ़ाना चाहते हैं तो यही नजर आई है कि बहुत जल्दी गुट सिगनल, गुट साइन, गुट नियूज, गुट ऑपर्चुनिटीज आपके पोस्न की तरफ से आपको मिलने वाली हैं कहीं लोगों को तो आज की रिटिंग में मिलेगी क्योंकि यहाप पर हमें गुट नियूस का कार्ड मिल या आपके पास आ नहीं पाए, मजबूरिया थी, हैना तो इन्होंने जो है उपरवाली से मैनिफेस्ट किया है, प्रेयर्स किया है कि आप दुनों का मिलन हो जाए, तो यह इंसान आपसे मिलने के लिए भी बेताब है, मिलकर आपकी भावना या आपको शेयर करना चाहता है इस तो देखें, बहुत जल्दी यह चीज़े होगी, कुछ लोगों का आज के ही रिडिंग में आपके पोर्शन का कोई ना कोई संदेश, सोसल साइट के जरीए या ट्रावलिंग के जरीए अगर दूर रहते हैं तो हो सकता है कि आपको मूवी के लिए ओफर कर दे, या आप तक कोई संदेश पहुंचाए, या दोस्तों के जरीए पहुंचाए, या किसी रिलेटिव के जरीए पहुंचाए, मूचल फ्रेंज के जरीए पहुंचादे, या खुच जो है आपको अनब्लॉक करके, आपके साथ कम्मिनिकेट करें या कॉल करें तो कुछ भी सकती है, पर इनका, इनका ओफर्स बहुत स्ट्रेट होने वाला है, सीधा साधा होने वाला है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, बस यही चीज़ है गाईज, यहाँ पर कोई भी आपको गलत फैमी का सिकार होने की जरूत नहीं है, कि इनसान जो है किसी और इंटेंशन के साथ आपके पास आ रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इनका इंटेंशन, इनकी सोच, इनकी thinking सिर्फ और शिव आपको पाना है, आपके प्यार को पाना है क्योंकि यह आपके प्यार के बिना बहुत ज़्यादा अकेला महसूस कर रहे हैं, अपने आपको left over जैसा, outsider जैसा यह अपने आपको महसूस कर रहे हैं, ठीक है, तो चले देखते हैं इनकी तरफ से messages क्या है, मुझे कुछ बता रहा है तुमें, तो पहला जो message इनका आया है, pile no.1, मैंने अभी आपसे कहा था कि यह इनका जो feeling है, जो current feeling है, उसमें कोई भी आपको तकलिफ देने वाली चीज से नहीं है, यह सिर्फ अपने प्यार के बारे में इजहार करना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं कि यह किन मजबूरियों के वज़े से आप से दूर हुए है, क्योंकि eight of swords का काड यहां पर आया है, तो किस तरीके से यह आपको मांग रहे हैं उपर वाले से, तो यह सार अपने प्यार इजहार करना चाहते हैं और इनने कह भी दिया कि मुझे कुछ बताना है तुम्हें, I respect you a lot, यह कह रहे है कि साहित जुदाई के बाद इस इंसान को आपके प्यार की value समझ में आई है, कि आपका प्यार जो था कितना सच्चा था, कितना साफ था, यह कह रहे है कि जब आप इनसे दूर हुए हो तो इनके मन में आपके लिए रिस्पेक्ट और भी ज़्यार बढ़ गई है, हो सता है कि पहले ही इनसान आपका उतना रिस्पेक्ट नहीं करता था, आपको नहीं समझता था, आपको ना हलके में लेता था यह इनसान पर अब यह इनसान के लिए बहुत रिस्पेक्ट है पाइल नंबर वन तुम्हें लगता है कि मैंने धोका दिया पर बात कुछ और थी तो देखें यहां पर साफ साफ निकल कर आया है और मैं सुरुआर से कह रही हूं कि यह इंसान जो आपकी लाइफ से गया है वो किसी प्रावलम के वज़े से क्योंकि यहां पर two of swords इनके confusion को दिखाता है यहां पर seven of cups बहुत सारे options को होने को दिखाता है फिर से confusion और यहां पर eight of swords याने की हो सता है कि इनको pressurize किया गया है आप से दूर होने की लिए इनको जो है बहुत अरा trapped situation में डाल दिया गया तो जो भी हो यह आप से वही सारी च दिख लिया है जिससे आप इनको धोके बात समझने लगे रोपर ऐसा नहीं है वाव देखे रिकॉंसिलेशन का यह message आज बहुत दिनों बात reading में आया है और रिकॉंसिलेशन यानि की फिर से relationship की चाहत फिर से आप से मिलना है फिर से आप से रिस्ता चाहिए इनको है और मैं कहती है आई हूँ कि आज reading में कपस के energy बहुत निकल कर आई है और इस इंसान के मन में आपके लिए कोई भी गलत भावना यह नहीं है यह सिर्फ और शिप आपको पाना चाहते है क्योंकि आपको पाए बीना यह इनसान खुश नहीं हो सकता इस बात की समझ तो इस इंसान को हो चुकी है है ना तो यह आप से रिस्ता फिर से चाहते है रियूनियन चाहते है तो लास्ट मेसेज इनकी चरफ से आया है कि आपको अपनी स्वास्थ का ख्याल करना है केर करना है है ना हो सकता है कि इनको पता चला है कि आप बहुत लापरवा हो गए हो आप खाना पीना न ध्यान रखना है चलिए गाइज यह थी इनके तरफ से कुछ मैसेज़स चलिए एंजल की तरफ से भी एक कार्ड निकालते हैं अच्छ ग्यान एक रिवस्यर आ करें इसर्म को आपने से अच्छल चलिए परोड यह थी इक। बहुत ही important message आपके लिए है देखे गाइस मैंने आपसे शुरुवा थी जब मैंने reading स्टार्ट की थी तब से मैं आपसे कह रही हूँ कि ये इंसान जो है ये इंसान बहुत सारी problem से घिरा हुआ है ठीक है बहुत सारी ककलीफे इस इंसान की जिंदगी में चल रही है और आपके person ने यहाँ पर एक message भी दिया था कि तुम्हें लगता है कि मैंने धोका दिया पर बात कुछ और थी दे कि यहाँ पर इन्होंने clear cut नहीं बताया है कि समस्या क्या है problem क्या है ये आपसे स्टिफ ये कह रहे है कि मैं धोके बाज नहीं हूँ ठीक है मैं धोके बाज नहीं जादा information लेने की कोशिस करो पता करने की कोशिस करो कि आखिर इस इंसान की जिन्दगी में चल क्या रहा है क्योंकि लगता है कि आपको आप बहुत बड़े गलत फैमिका सिकार हो गए हो पाइल नंबर वन ठीक है आपको लगता है कि ये इंसान अच्छा नहीं है ये इंसान धोके बाज है इंसान आपसे प्यार नहीं करता है पर उपर वाले नहीं ये बास सेम कह दी है कि तुम्हारे पोर्सन के लाइफ में हो सकता है कि कुछ प्रॉलम्स चल रही है तुम्हें इसके बारे में जानकारिया लेनी चाहिए ठीक है तो कुछ information लेने को कहा गया है तो प पहले जानकारी ले लिजे कि इस इंसान की जिन्दगी में आखिर प्रॉलम्स क्या है ठीक है तो ये थी guidance इस और की तरफ से आपके लिए और ये थी reading आपके लिए आपके portion की तरफ से current energies I hope आपको समझ में आई हो इनकी भावनाए पता चल गई हो और guys reading पसंद आई हो तो व आपके लिए इस relationship के लिए और आने वाला वक्त क्या लेकर आने वाला है ना प्यल्ग आते वाला प्यानियूकर टु़िए हुआ हुआ है सही है हुआ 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 है एस ऑफ पांटिकल्स पहला ही कार्ट एस ऑफ पांटिकल्स का निकल कर आया है एस ऑफ वैंज दूसरा एस का कार निकल कर आया है गाईस ब्यूटिफुल एनर्जी तो बहुत मैगनेटिक कनेक्शन है पाई लंबर टू आप दोनों का रिस्ता है ना बहुत जादू ही है बहुत मैगनेटिक है आप दोनों ही एक दूसरे के लिए पोफेक्ट हो समझते हो आप दोनों मुझे नहीं लगता कि आप दोनों एक दूसरे के बीना एक पल भी रह सकते हो जबी दो में से एक एक को भूलने की कोशिस करेगा तो भूल नहीं पाएगा इस तरीके का मैजिकल जादू ही कनेक्शन है आप दोनों का ब्यूतिफुल 10th man's with king of swords चारिएट बीटिफुल एक्षिन गारंटीड है आज की रीदिंग में दसान अगें बीटिफुल अनर्जी प्यार करते हैं यह जो भी है यह बंदा या बंदी यह इंसान जो भी है यह आपसे बहुत प्यार करता है इस बात को गाठ पान कर रख लो आज के दिए बहुत प्यार करता है जितना आप प्यार करते हो उससे भी ज्यादा साइद ही आपको प्यार करता है पर देखे न किंग आफ काप्स के उपर में क्या ने करकर आया है इस तरीके का इंसान है समझ गये बोजा धोड़ो कर ठक चुका है आपका पोर्शन नाइन अफ काप्स पर आप ज्यादा नहीं धोएगा गाईस अब यह इंसान अपने इन रिस्पांसरेटी से निकलेगा बहुत जल्द बहुत जल्द जल्द त्री अफ काप्स और बॉटम प्रशन पर पर आते हैं कैंसर की एनरजी मेजर अरकाना से स्ट्रॉंग निकल कर आई है आज की रिडिंग में उसके अलावा गईस वाटर साइन सबसे ज्यादा है कैंसर को पर पाइसे कर फूशिक और मीन रासी ठीक है उसके बाद यहां पर फाइर साइन है लियो सैजिटेरिस आरीस सिया धर्म मेस रासी उसके बाद अर्स साइन है टॉरस वर्गों कैप्रिकॉन रिशेप कन्या मकरासी और एर साइन भी है लेकिन बहुत कम है जैमे लिब्रा एक्वरेस मिधन तुला और कुमरासी ठीक है तो यह साइन और एलिमें निकल कर आए है रिडिंग को देखें लास तक हैंड रिडन मेसेज भी इनकी तरफ से निकालेंगे कुछ आपके लिए त आप दुनों के बिच के प्यार को लेकर तनाव को लेकर तकरार को लेकर क्या क्या चीज़े चल रही है तो सबसे पहले बता दो जो भी है यह इनसान मुझे देकर बहुत दया आ रही है इस इनसान के अनरजिस देकर बहुत दया आ रही है क्योंकि बिलकुल एक ऐसा इनसान जो दिल में इतना प्यार है, दिल में आपके लिए वो सारी feelings है, care है, emotions है, भाउनाएं है, आपको छुप-छुप कर प्यार करते हैं, secretly प्यार करते हैं, आपको बताते नहीं हैं, और इसके पीछे की वज़़े निकल कराई हैं, कि आखे रिए बताते क्यों नहीं हैं, feelings expressed क्यों दर्व नजर आएगा, ये इंसान ठक गया है, ये इंसान बोच धोते धोते, यानि कि कभी परिवार का बोच धोएगा, कभी किसी और की खुशिया धूलने की कोशिस करेगा, कभी किसी और की फर्माई से पूरी करने की कोशिस करेगा, और कहीं न कहीं आपने आपको भूलता चला गया अपने आपको sacrifice करता चला गया दूश्रों के लिए और ये बोश जो है खतम होने का नाम ही नहीं लेती इनको लगता है कि घर बहुत पास है अगर आप इस picture को देखोगे न आपको नजर आएगा कि इतना बोश मेरे जो कंदे पर है घर इतना पास है पर फिर भी वहा करते हो वो किसी ना किसी बोश के तले दबा हुआ है यानि कि इन्हे ना freedom नहीं है उन्हें अपनी खुश्या पाने का इलों मन जहा जो इंसान है जिससे यह प्यार करते है उन्हें पाचके इसाजत नहीं है हो सकता है कि इपास का अकेले ही responsibilities ले रखा है इस इंसान ने financially इन्होंने सब कुछ संभाल रखा है या फिर family के अगेंस नहीं जा पाते तो कोई ना कोई restrictions कोई ना कोई बोच आपके person को डाल दिया गया है और आपके person ठक चुके है इन बोच को ढोते ढोते लोग कब तक दूसरों की बोच को ढोएंगे लोग कब तक दूसरों की सारे पर चलेंगे एक ना एक दिन ऐसा आता है जब वो इनसान सब को छोट ठाड कर भाग जाता है तो आपके person का मन भी ऐसा ही होता है हैना कि कब निकले इन सारे चक्करों से इन सारे जहमेलों से हैना कब अपने जिन्दगी जी पाएंगे तो एक ऐसा मायूस इंसान जो आपसे बहुत प्यार करता है दिल ही दिल प्यार करता है पर आकर आपको बताने की हिम्मत नहीं कर पाता क्योंकि इनको लगता है कि अभी यहां पर निकल कर आया है three of cups यानि कि बोज के साथ साथ third party influence भी आपके relationship में है यानि कि कोई तीसरा व्यक्ति कह लिजे कोई तीसरा situation कह लिजे ऐसी चीज़े हैं आप दुनों के relationship में जिसका बोज आपके portion फिल करते है यानि कि third party की वज़े से ही आपके portion आपको अपने दिल की बाती नहीं बदा पा रहें आपको अपनी feelings express नहीं कर पा रहें ये जो third party के साथ में इनका connection है guys ये श्रीफ इनके जिमेवारिया है आपको ये ध्यान देना है ये इनसान सिर्फ और श्रीफ आपके प्यार करता है दूसरी तरफ का जो रिस्ता है या दूसरी तरफ की जो situation है वो स्रीफ नाम की है वहाँ पर श्रीफ ये अपनी जिमेवारिया पूरी कर रहे है पर इनका दिल इनका दिमाग इनके जिस्म में मुझे सिर्फ पर श्रीफ आपके लिए प्यार नजर आ रहा है और आपको लगता होगा कि third party ही इनके लिए सब कुछ है आप तो इनकी पर खुश बिल्कुल भी नहीं है ये इनसान कहीं ना कहीं ठक चुका है दूसरों की इच्छाय पूरी करते करते अपने आपको खो चुका है अपने आपको गुमा चुका है ऐसा लगता है गाई तो third party connection में आप इसके कई लोग मुझे यहाँ पर नजर आये हो आप दुनों के लिए ना क्या हो जानते हो आप इस इंसान के लिए तो एक बहुत खुपसरत तौफा हो तौफा जिसे इन्हों ने उपर वाले से पाया है उपर वाले निनकी जोली में आपको डाला है इतना खुपसरत यह आपको मानते है आपके साथ यह अपने सारे सपनों को पुरा कर आपके साथ ये अपने जिंदगी देखते हैं, आपके साथ खुश हो सकते हैं, जो खुशिया इस इंसान को दूसरी तरफ नहीं मिलता, दूसरे लोगों से नहीं मिलता, वो पीस ओफ माइंड कहते हैं, ना कि दिमाग की सान्ती, दिल की सान्ती, मन की सान्ती, वो सान्ती आप स इस इंसान को मिलती है, दूसरी तरफ से तो इनको स्रिफ ठकावट मिलती है, बोज मिलता है, सब इन पर जो है डिपेंड हो जाते हैं, पर प्यार सुकून जो चीज़े हैं, वो स्रिफ आप से इनको मिलती है, तो इस तरीके का जादूई connection आप दोनों का है, एक दूसरे को पाओगे, एक दूसरे से दूर नहीं हो पाओगे, यानि कि आप इनको जितना याद करते हो, उतना ही याद ये इनसान आपको करता है, आप अगर इन से दूर भागने की कोशिस करोगे, तो ये आपको अपने तरफ खीच लेगा, ये अगर आप से दूर होने की कोशिस आप दोनों क्योंकि यहां पर universe का हाथ है और यहां पर देखे विस fulfillment का card भी निकल कर आया है तो इस इंसान के दिल में current energies में और क्या चल रही है देखे गाइस जो भी रिस्ता past में आप दोनों के बीच में रहा है न वहां पर इस इंसान को अभी लगता है कि मैंने वह सारी ची इसे पूरी करते करते दूसरों की बात तो वो सुनते सुनते मैं इस इंसान को कुछ नहीं दे पाया जिसने मेरे लिए सब कुछ किया यानि कि आपकी बात ठीक है इनकी current energies में वो है यह सोचते है कि आपने इनको सब कुछ दिया ठीक है six of particle जाने कि आपने इनको बराबरी का relationship दिया आपने इनको प्यार दिया आपने परिवार का नहीं सोचा आपने status का नहीं सोचा आपने किसी चीज़ के बारे में नहीं सोचा आप इनने बस देते गए पर ये इनसान आपको कुछ नहीं दे पाया ये इनसान हमेशा किसी और के लिए करता रहा किसी और के लिए जि जारी चीज़े देने हैं, यानि कि आपने इंसे क्या मांगा था, रिस्ता मांगा होगा जादा से जादा, साधी का वादा मांगा होगा, कमिट्मेंट मांगा होगा, है न, आपका जिंदगी भर साथ देने का एक प्रॉमिस से आपने इंसे मांगा होगा, यही तो चीज़े मा क्योंकि यह इंसान स्टेन आफ वेंस के अनरजी में था दबा हुआ इंसान था ट्रैप था फसा हुआ था बोज की नीचे अपने आपको दबा हुआ महसूस करता था पर आप जाकर देखे यहां पर बॉटम में रूल कर रहा है कि अब मुझे वो रिस्ता बरावरी का देना है वो सारी चीज़े देने है उस इंसान को जो मेरे अभी भी रुका हुआ है यानि कि आप जो है अभी भी इनके लिए रुके हुए हो आप अभी भी इनसे प्यार करते हो और ये इंसान भी आपसे बहाँ ज़़यरा प्यार करता है तो इकल-गिवन टेक वाला है guys, देखें, यहाँ पर यह बहुच रहे हैं, यह अपने सारे बोच को नीचे रखकर, इनसान एक बहुत बड़ा decision लेकर आपकी life में वापस आ रहे हैं, बहुत बड़ा decision, ठीक हैं, आप यह इनसान किसी का नहीं सुनेगा यह इंसान किसी के बारे में नहीं सोचेगा अब जो है इनको जितना सोचना था थर्ट पार्टि के बारे में या अपने problems के बारे में यह इंसान सोच चुका है अब इन सारी चीजों से निकलने का वक्त आ गया है और पोल्ड स्ट्रेंथ में आपके पोर्सन बहुत बड़ा डिश्योंस लेने के मूड में है यह इंसान आपके बिना खुश नहीं है गाईस सबसे इंपॉर्टेंट बात जब रिडिंग में सन का काड आता है तो आपको सोचना है कि इस इंसान के जिंदरी में खुश्यों की कमी ह यह इंसान खुश होना चाहता है यह इंसान रिष्टा चाहता है यह इंसान फैमिली चाहता है यह इंसान वहाँ पर जाना चाहता है जाएंकि खुशिया बसी हुई है ना तो सन का काड याने कि खुशिया इनको कहां से मिलेगी खुशियों का सोर्स कहां है happiness का जैसे कि उज प्रिवार के बोच में दबा हुआ इंसान आपको नहीं मिलेगा थर्ट पार्टी की बातों को ना मंजूर प्रिवार के बारे में सोच रहा है जो सिर्फ आपको आपको सारे चीज़े देना चाहता है तो देखे फायर वाली पैशनेट वाली आनरजी यानिकि न्यू बिगनिंग आप दोनों के बीच में होने वाली है एस ओफ वैंस का कार्ड यहां पर आया है यानिकि ये इनसान आप आपके तरफ स्रिफ आकरशित नहीं होते हैं बैंगनेट की तरह आप इनको नहीं खीचते हो बलकि आप तो इनको ट्रिगर कर देते हो जब भी आपका खयाल इनके दिमाग में आता होगा ना एक चिंगारी सी जलती है इनके मन में जो सुकून जो जो एकसाइटमेंट कहते आपके अलावा कहीं और से नजर आता ही नहीं कहीं और से इनको फीलिंग आती ही नहीं आप ही जो है इनके दिमाग की बत्ती भी चलाते हो दिल में जो है वो पैशन भी पैदा कर देते हो तो आपके साथ इस तरीके की ब्रैंड में बिगनिंग इस इंसान की होने वाली है औ लगने वाली है एक अच्छे पोजिशन पर आपके पोर्शन पहुंचते वे भी मुझे नजर आ रहे हैं और यह चार चांद लगाने वाला है याने कि यह इंसान अपने आपको करेंगे और आपके तरफ भी इंसान बहुत जल्द बढ़ रहे है तो सब कुछ आप दोनों के बीच में ठीक होने वाला है यह इंसान चाहते हैं सब कुछ ठीक कर दे ठीक है यह अभी बहुत जादा स्टोन हार्ट जैसे पत्थर दिल जैसे बनकर आपके सामने दिखा रहे हैं अपनी भावनाएं जो दिल में प्यार है वो भावनाएं तो चुपा रहे हैं और आपको दिखा रहे हैं कि मैं तो ऐसा राजा हूँ जिसे किसी की परवार नहीं है मैं तो पत्थर दिल राजा हूँ पर ये इंसान पत्थर दिल हो ही नहीं सकता इस इंसान को पत्थर दिल बनने पर या फिर पत्थर दिल दिखावा करने पर इनको मजबूर किया गया है गाइस क्योंकि यहाँ पर 10 of Wands का कार्ड है और 3 of Cups का कार्ड है आप दोनों के बीच में बहुत जल्दी मैं देख पा रही हूँ कोई ना कोई celebration हो रहा है पार्टीज आप दोनों कर रहे हो आप पर आप दोनों की मुलाकात होती हुई जहाँ पर आप दोनों ही बहुत ज़्यादा यूनु झाप्पी होते खुश होते हुए एक दुसरे को सारी चीज़ें offers करते हुए तो मुलाकात होती हुई मुझे नजर आई है Pile No.2 आज की current तो देखे आपके portion स्विफ आपके साथ मुलाकात करके या आपके साथ parties करके आपको date पर लेके जाकर या आपके साथ dinner करके इतना movies देकर इतने में बात नहीं खतम होने वाली यहाँ पर एक बहुत बड़ा decision आपके portion लेकर आ रहे क्योंकि हमें मिला है चारेट का कार्ड ठीक है चारेट के कार्ड ने साफ साथ बता दिया है कि एक ऐसा इस इस इसान के मन में अब ऐसी चीज़े घर कर गई है कि आप जो है बहुत हुआ आप जो है मुझे जाना है वाबस मुट कर नहीं देखना है आप अपने जो टूटे वे relationship को जो है sacrifice नहीं करन है ठीक है आपके portion आ रहे गई पाइल नंबर टू बहुत जल्दी तयार हो जाओ उस magical movement के लिए उस जादू ही मुलाकात के लिए जो आप दुनों के वीचने बहुत जल्द होने वाली है बहुत से लोगों को जी हां बहुत से लोगों को आज के reading में ही यह success मिलने वाली है ठ आपके साथ एक नया relationship चाहते है ठीक है आपको इस तरीके से वो मांग रहे है उपर वाले से आपको मांग रहे है तो इनके यह wish भी fulfill हो जाएगी क्योंकि nine of cups हमेशा wish fulfillment का card होता है कि जो मांगा है तुमने वो तुमें मिलेगा ठीक है तुम्हारी दुआये कबूल हुई तु तुम्हारी प्रॉलम की बात यही है और लाद कि इनों ने उन ने संब्लम कर नहीं किए यह जबत कर द्कthese चाहिवकी कर आप कमजों एक कोई ना कॉफर憀ंदek says खुशिया, शिर्फ मैं सीधे सब्दों में कह दू बहुत सारी धेर सारी खुशिया लेकर आपके पोर्षन आपकी तरफ आ रहे हैं, ठीक है, ट्रावलिंग का बहुत चांसे से, कई लोग आप में से, मुझे ऐसा भी लगता है कि लॉंग दिस्ट्स रिलेशन्शिप में भी स पायत हो, ठीक है, ऐसा भी लगता है, तो get ready guys, जो भी खामोसी है, जो भी चुपी है, जो भी चल रहा है, वो बहुत जल्दी खतम हो रही है, तूटने वाली है, आपके पोर्षन जल्द से जल्द वापस आ रहे हैं, आपके लाइफ में, और third party connection में अगर आप हो, तो बिलक सिर्व आपके बारे में और इनके बारे में सोचना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि ठक गया है ये इनसान, दूसरों के लिए करते-करते, दूसरों के बारे में सोचते-सोचते, खुद को भूल चुका है, तो आब ये नहीं होने वाला, अब तो जो है उपर वाला भी आप दूसरों के साथ है, आपके पोर्सन और आपके रिलेशन्शिप में आजल का ब्लेसिंग्स है, और यहाँ पर विस फुल्फिल्मेंट का भी करड़ आ गया, याने कि इनकी दूआए कबूल होने वाली है, तो ये तो रही इनकी करेंट एनर्जिस गाई, चलिए, अब देख कि आप दुनों के बीच मिलाकात होने वाली है, आप दुनों के बीच में एक ऐसा कनेक्शन है, जिस कनेक्शन के लिए तो न, उपर वाला भी मजबूर हो गया है, कि आप दुनों को मिलाकर ही रहेगा, और यहाँ पर देखे, बिलकुल वही बात आया है, जो कैंसल तो यह कह रहे है कि आप हसते हुए, मुस्कुराते हुए, बहुत अच्छे लगते हो, इसका डायरेक्ट मैसेज यही है कि इनको आपका रूठ कर बैठना, या रोते हुए रहना, या साइड अनरजी में रहना, ऐसे चीज़े इनको पसंद नहीं है, तो यह कह रहे है कि इंसान वापस आएगा आपकी दिन्दगी में और यह इंसान आ रहा है बहुत सारी खुशिया आपके चाहिए पर स्माइल देखने के लिए इंसान आ रहा है आपकी तरफ इ Angebस इनको सहलाणा आपका इनको केर कर ना है जो भी आप किया करते थे इनके लिए वो सारी चीजा को यह आपके पोर्सन बहुत मिस करते हैं। क्योंकि बाकी जगे इनको स्थिव इनको यूज केया जा रहा है आपके पोर्सन को इस इंसान को care नहीं मिल रहा, इस वज़े से तो आपका person ठक गया है, और ये कह रहे कि मुझे तुम्हारा care, तुम्हारा संभालना, तुम्हारा मुझे सहलाना, तुम्हारा मुझे support करना, वो सारी चीज़े मैं बहुत miss करता हूँ, या फिर करती हूँ. तुम्हें लगता है कि मैंने धोका दिया पर बात कुछ और थी, तो ये कह रहे कि मैं धोके बाद नहीं हूँ, बात कुछ और थी, problems कुछ और थी, जो मैंने आपको साफ साब बता दी, three of cups, every ten of swans आया है, कि बात कुछ और थी, धोके बाद इंसान मैं नहीं हूँ, पर तुम् रहे हैं कि आना चाहता हूँ, पर मुस्किले बहुत है, और ये अपनी problem आपके साथ share कर रहे हैं, पर मैं आपको बता चुकी हूँ, कि आप कोई problem नहीं होगी गाई, क्योंकि यहाँ पर, देखे, magical चीज़े होने वाली है, बहुत चमतकारिक चीज़े, जालोई चीज़े आ पर देखा हैं, तो जो भी problems हैं, उन सब से इनको निकाल कर इनसे दूर कर दिया जाएगा, प्रॉलम से आपके portion को दूर कर दिया जाएगा, इनके burdens को हटा दिया जाएगा, इनके जिम्मेवारियों को इनके कंदों से हटा दिया जाएगा, ताकि ये free होकर, free will के साथ आपको आकर अपना प्यार express कर सके, तो जब कुछ चीजे कुछ लोगों के हाथ में नहीं होती, हम इनसानों के बस में नहीं होती, तो उपर वाला मदद करता है, तो यहाँ पर इस इनसान का प्यार सच्चा है, और इस इनसान के सच्चे प्यार को उपर वाले ने भी देखा है, और इसी वज़े से उपरवाला इनकी help करेगा, इनकी wishes को पूरी करेगा, ठीक है, तो चाहे लाख मुसीबते हो, लाख problem हो, कोई फरक नहीं पड़ता है, क्योंकि उपरवाला आप दोनों के relationship के साथ है, उनकी blessings है आपके साथ है, तो चले आप देखते हैं, आइंजल की तरफ से क् message आपके लिए, opportunity, वाव, तो मैंने अब ये sentence complete ही किया था, कि आप दोनों के उपर उपरवाले की blessings है, एंजल का हाथ है, तो चाहे मुस के लिए जितने भी हो, उपरवाला आप दोनों को मिलाएगा, आप दोनों को करीब लेकर आएगा, क्योंकि वो चाहता है, वो जानता है कि आपके portion का प्यार सच्चा है, जूटा नहीं है, और सच्चे लोगों की ही इस्वर मदद करता है, तो opportunity यानि कि एक मौका आप दोनों को जरूर दिया जाएगा, इस रिस्ते में एक offer आपको जरूर मिलेगा, यानि गुनजाईस अभी भी है, यानि आप दोनों का relationship खतम न और ये होकर ही रहेगा, opportunity मिलेगी आप तोनों को ठीक है, तो guys ये थी आपके portion की current feelings, I hope आपको समझ में आई हो, I hope आपको पसंद आई हो, पसंद आई हो तो guys वीडियो पर like, comment, share and subscribe कर देना, मैं मिलूंगे आपसे फिर से next reading में, तब तक आपको रखना है अपना बहुर अच ख्याल क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत जादा प्यार, I love you all, take care, namaste and bye guys